गाईज आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में स्वागत है और गाईज आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि अगर आपके फोन में इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है रेडमी के फोन में यहाँ पे लिका हुए रहता है Sign Message, Can't Active, Sim Card 2 तो इस तरीके से अगर आपके फोन में प्रॉब्लम आता है तो गाईज आज के इस वीडियो में मैं आपको इसका सॉलूसन बताने वाला हूँ तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वाच करिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दिजिए और मारे चैनल को सब्सक्राइब भी कलिजिए सो गाईस चलिर वीडियो स्टाट करते है तो इस तरीके से प्रॉब्लम जो है वह रेडमे के फोन में देखने को मिलता है तो इसको फिक्स करने के लिए आपको सबसे पहले जाणे है अपने फोन के सैटिंग में सेटिंग में आने के बाद दोस्तों यहां पर आपको एप्लिकेशन करेगी एक option देखने को मिलेगा तो यहां पर आपको क्लिक करने है उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको manage apps का option मिलेगा तो यहां पर आपको क्लिक करने है और यहां पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर सर्च करना है सौमी जैसे आप सौमी लिख के सर्च करेंगे तो यह वाला option आ जाएगा सेकेंड नंबर पर आप देख सकते हैं सौमी सिम कार्ड एक्टिवेशन सर्वेश इसका option आ गया है तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको स्टोरेज का option देखने को मिलेगा फास्ट में तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है उसके बाद यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको इसका डाटा क्लियर करना है सबसे पहले तो दोस्तों तो data clear करने के बाद आपकी जो problem है वो 100% solve हो जाती है उसके बाद दोस्तों आपको ये जो problem आ रहा था आपके phone में इस तरी किसे ये वाला problem आ रहा था तो ये जो problem है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा आपके phone में और अगर फिर भी problem आ रही है तो आप सभी लोग मेरे को comment करके बता सकते हैं फिर मैं आपको उसका solution भी बता दूँगा तो guys अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो like कर दिजे और चैनल को अभी तक आपने subscribe नहीं किये तो हमारी चैनल को subscribe भी कलिजी